दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी के सामान्य विज्ञान के भौतिक विज्ञान के सेशन में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Newton ke niyam को और उसके बारे में जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट बनते हैं उनके लिए डीपली समझेंगे, जो कि परीक्षा के माध्यम से बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले हम बात करें Newton ke niyam किस पर आधारित है, तो ये Newton ke gati ke niyam है। कैसे नियम है? गति के नियम। तो न्यूटन ने गति विषयक तीन नियम दिए थे। कौन कौन से नियम दिए थे? इन्हें तीन नियम दिए। प्रथम नियम कहलाता है जड़त्व का नियम, जड़त्व का नियम। दूसरा नियम कहलाता है द्रव्यमान का नियम और तीसरा नियम कहलाता है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तीनों को एक एक करके यहाँ पर हम पढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करें प्रथम नियम, जिसका नाम है जड़त्व का नियम। देखिए बहुत ध्यान से, यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वह विराम अवस्था में ही रहेगी, यदि गति अवस्था में है तो गति अवस्था में ही रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। ये न्यूटन का पहला नियम है, इसे हम जड़त्व का नियम भी कहते हैं। कहने का मतलब ये हुआ, कोई वस्तु रुकी है तो हमेशा रुकी रहेगी और चल रही है तो हमेशा चलती रहेगी जब तक उस पर कोई बाहर से बल ना लगाया जाए। ये न्यूटन ने अपने नियम में कहा था। अब इसके जानते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि परीक्षा के माध्यम से प्रश्न बनते हैं। देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर एक गिलास को देख रहे हैं। इस गिलास के ऊपर एक जो है वो इसे किसी प्लेट से कवर किया गया है और इसके ऊपर एक सिक्का रखा हुआ। अचानक हम प्लेट को बहुत तेज़ी से हटा लें तो क्या होगा, सिक्का इस गिलास में गिर जाता है, जबकि सिक्का प्लेट के साथ अलग नहीं हटता है। ऐसा किसके कारण होता है? तो ऐसा जड़त्व के कारण होता है। मतलब ये न्यूटन का प्रथम नियम यहाँ पर फॉलो करता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे इसी क्रम में देखें, कोई सड़क है, सड़क पर कोई कार है और कार अचानक तेजी से चल देती है तो चलने से जो यात्री हैं पीछे की ओर क्या होते हैं, उन पर धक्का लगता है। ये भी किसके कारण होता है? ये भी न्यूटन के प्रथम नियम को डिफाइन करता है, अर्थात जड़त्व के कारण ऐसा संभव होता है। ये सारे फैक्ट न्यूटन के प्रथम नियम के अनुसार होते हैं, जो कि परीक्षा के माध्यम से महत्वपूर्ण है। आगे देखिए इसी क्रम में, चलती गाड़ी से अचानक उतर जाने पर यात्री गाड़ी के चलने की दिशा में गिर पड़ता है। जिस दिशा में गाड़ी चल रही है आप अचानक उसी दिशा में अगर उतरोगे तो गाड़ी की दिशा में गिर जाओगे। क्या करना होता है, जो गाड़ी से चलती गाड़ी से उतरना जानते हैं वो गाड़ी की दिशा में ही भागते हैं। जिस दिशा में गाड़ी चल रही है उसी दिशा में उतरते ही भाग छूटते हैं, तो इसलिए वो व्यक्ति गिरते नहीं है, अन्यथा बाकी व्यक्ति गिर जाते हैं। ये भी किसके कारण होता है? ये भी जड़त्व के कारण ही होता है। जड़त्व क्या होता है, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, वहां से जाके देख लें जड़त्व होता क्या है। हथौड़े को हत्ते में कसने के लिए हत्ते को तेजी से जमीन पर मारते हैं, मारते हैं भाई पीछे से जहां लकड़ी का हिस्सा होता है उसे जमीन पर मारते हैं तो ऊपर से जो उसका लोहे का हिस्सा होता है वो हत्ते में फंस जाता है। तो ये भी किसके अकॉर्डिंग है? ये जड़त्व के नियम के आधार पर है या फिर न्यूटन के गति के पहले नियम को फॉलो करता है।
आगे हम बात करें न्यूटन का द्वितीय नियम। तो न्यूटन का द्वितीय नियम क्या होता है? द्रव्यमान का नियम होता है। देखिए क्या होता है, किसी वस्तु पर बाहर से लगाया गया बल वस्तु के द्रव्यमान और त्वरण के गुणनफल के समानुपाती होता है। देखिए फॉर्मूला देखो, F बराबर m into ए। बल किसके बराबर होता है? वजन के, मतलब द्रव्यमान के और त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। इसका मतलब क्या हुआ देखो, यदि किसी वस्तु का वजन ज़्यादा होगा, वजन ज़्यादा होगा तो उसका उसके द्वारा जो लगाया गया बल होगा वो भी कैसा होगा? ज़्यादा होगा। ये आपको ध्यान रखना है। अगली बात, किसी वस्तु में त्वरण ज़्यादा होगा तो उसके द्वारा लगाया गया बल का मान भी कैसा होगा? ज़्यादा होगा। या फिर किसी वस्तु पर बल ज़्यादा लगाओगे तो उसमें त्वरण भी कैसा उत्पन्न होगा? ज़्यादा उत्पन्न होगा। ये आपको इस फॉर्मूले से समझना है। इसमें एक चीज़ और देखिए, न्यूटन का दूसरा नियम द्रव्यमान का नियम कहलाता है, इसलिए इसे हम कहते हैं न्यूटन का द्रव्यमान का नियम, क्योंकि यहाँ पर क्या दे रखा है? द्रव्यमान। अब इसे भी देखिए, जो आपका ये हरे कलर के हेडिंग में है, संवेग परिवर्तन की दर बल के समानुपाती होती है। तो संवेग परिवर्तन की दर बल के समानुपाती होती है, ये भी न्यूटन का द्वितीय नियम है। चाहे इस प्रकार से कह लो चाहे इस प्रकार से कह लो, बात एक ही है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखिए, वो हमें जानना बहुत जरूरी है, जो कि परीक्षा के माध्यम से इंपॉर्टेंट होते हैं। क्रिकेट की गेंद पकड़ते समय खिलाड़ी अपने हाथ पीछे खींचता है, खींचता है क्यों खींचता है? ये इसमें न्यूटन का दूसरा नियम फॉलो होता है, द्रव्यमान का नियम। देखो क्यों फॉलो होता है। यदि खिलाड़ी अपने हाथ को स्थिर रखकर गेंद को पकड़ता है तो गेंद को रोकने में बहुत कम समय लगता है, जिससे वे परिवर्तन की दर अधिक हो जाती है। मतलब एकदम हाथ पीछे नहीं हटाएगा तो रोकने में बहुत कम समय लगेगा, जिससे बॉल का वजन जो है ज़्यादा फोर्स लगाएगा आपके हाथों पर। अतः खिलाड़ी की हथेली को गेंद रोकने में अधिक बल लगाना होगा, जिससे खिलाड़ी की हथेली में चोट लग सकती है। इसलिए क्या करते हैं, वो अपनी हथेली को पीछे की ओर खींच लेता है, जिससे क्या हो जाए, टाइम पीरियड ज़्यादा हो जाए और बल कम लगे। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट किसके कारण है? न्यूटन के द्वितीय नियम से है, जो कि द्रव्यमान का नियम है। और फैक्ट पढ़ते हैं। अब है हमारा न्यूटन का तृतीय नियम, इसे कहते हैं क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। इसे क्या होता है, जब किसी वस्तु पर बल लगाया जाता है तो वह वस्तु भी उतना ही बल हम पे विपरीत दिशा में लगाती है। जैसे देखिए, हम किसी वस्तु पर अगर अपना हाथ मारते हैं तो वह वस्तु हमारे हाथ में भी चोट लगती है, तो इसका मतलब हमने वस्तु पर बल लगाया, वस्तु ने भी हम पे विपरीत दिशा में उतना ही बल लगा दिया। ये न्यूटन का तृतीय नियम है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखो, बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को धक्का लगता है। क्यों? क्योंकि गोली पर जितना बल आगे की ओर लगेगा उतना ही बल गोली पीछे की ओर लगा के जाएगी, तो इसलिए जो गोली चलाता है उस पर क्या लगता है? धक्का लगता है। किसके अनुसार है? ये न्यूटन के तृतीय नियम को फॉलो करता है, अर्थात क्रिया प्रतिक्रिया के नियम को फॉलो करता है। आगे देखिए, ये नाम लिख गया है यहाँ पर, नाव से एक किनारे पर कूदने पर नाव पीछे की ओर हट जाती है। मतलब अगर नाव से आप कूदोगे तो नाव पीछे की ओर हट जाएगी। क्यों? क्योंकि जितना बल आपने आगे की ओर लगाया उतना ही बल कहाँ लग गया, पीछे की ओर लग गया पैरों द्वारा। तो यही न्यूटन के तीसरे नियम को फॉलो करता है। इसी को हम कह सकते हैं क्रिया प्रतिक्रिया के नियम को फॉलो करता है। एक तैराकी पानी में क्रिया प्रतिक्रिया बल के कारण ही पानी में तैर पाता है। आप पानी पे बल लगाते हो हाथों से तो पानी भी आप पर उतना ही बल लगाती है, इससे आप आगे की ओर बढ़ जाते हो, या पैरों से बल लगाते हो तो भी आगे की ओर बढ़ने लगते हो। तो ये तीन नियम थे न्यूटन के। मैं उम्मीद करता हूँ इनसे बनने वाले फैक्ट और ये फॉर्मूले भी आपको याद हो चुके होंगे। आगे हम किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक पर चर्चा करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद दोस्तों।